गुड मॉर्निंग नर्सी क्लास, वेलकम टो ओनलाइन क्लासेज प्रेजेंटिट वाइम पब्रिक स्कूल तो केज नर्सी क्लास आज आपकर टेंड हैं ड्रॉइंग, तो निकालिए अपनी डूडर आर्ट एंड क्राफ्ट बुक पेज नमबर ओपन कीजिए, फिफ्टी इलेवन और आज हम एक काइट पर अच्छे से कलर करेंगे इसमें लिखा हुआ एक काइट अगें, कलर इट एज यूडिश, मतलब आपको जो ये कलर, जो काइट दी गई है, इसमें कलर करने एज यूडिश अपनी इच्छा crayणो साथ, मगर इसमें देखो ये जो आपको काइट दी गई है, इसमें कलर की आउट लांण दी गई ह ये अपको यलों क्ल प Tá so what you can say ये जो आपकी शेप है कि इसमें ग्रीय कर करें दी गई aşरी और वोपर गीक उपर की साइट जो दिए बच्छो एकदम फिनिशिंग से कलर बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलना चाहिए एकदम प्यारे से कलर करने हैं जो आपकी काइट बहुत अच्छी सी लगे देखने में तो बच्छो आप देख सकते हो कि इसमें कलर कितने अच्छे से कीए गए हैं न और बाहर बिल्कुल नहीं निकाले गए हैं तो आपको भी इस receptor में बाहर बिल्कुल नहीं निकलने हैं क्योंकि बाहर कलर निकलने से जो हम पिच्चर्स में कलर करते हैं वो फिर अच्छी नहीं लगती है एकदम अलग लग सी लगती है और जो फिनिशिंग से कलर करते हैं तो बहुत ही अच्छी लगती है नेक्स है इसमें ग्रीन कलर तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम ग्रीन कलर करना इसको भी हम अच्छी से करेंगे और इसमें बहुत ही प्यारे कलर करेंगे बाहर बिलकुल नहीं निकालेंगे देखे बचो कितनी अच्छे से कलरों रखे है ना इसमें एकदम फिनिशिंग से बहुत ही सफाई से कलर किये हैं तो आपको भी सफाई का बिल्कुल दियान रखना है बहुत ही अच्छे से कलर करने हैं बाहर बिल्कुल नहीं कालना है अब नेक्स्ट कलर आता है यैलो चलिए अब हम इसमें yellow कलर कर लेते हैं यह भी बहुत ही अच्छी से एकड़म finishing से कलर करनें आपको ओके देख सकते हैं इतने अच्छी से कलर होई है ना बिरुकुल भी भाड़ नहीं निकला है आप last color है blue इसमें हम blue कलर कर लेते हैं है है तो देखिये आप हमारी यह काइट एक दम अच्छे से कलर खूल गई है है न είναι तो आपको भी अप्रशाय तरभ से अच्छे से करने इस तो देखिये आप कितना प्यार लग रह रहा है ना काईट में तो आपको भी इसी तरह से बहुत अच्छे से कलर करने हैं तो बच्चों मिलते हैं नेक्स क्लास पे नेक्स वीडियो के साथ थैंक यू